Subscribe to our channel by clicking the subscribe button, click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel. तो उपस में तुआ शिया जाए तो जा कते होता हैं नहीं नहीं इस्टार्ट लिया तौरी टीम को लीड करते वे भी आप दोनों मौजूद है अर scriptures ले लोग unions को बना चाहूं की मौलाना इम्रान बशीरा के वो इस वक्त हमेरे साहथ है और ले गॏप request की और वो यहां आके बच्चों के साथ बैठ गए हम शुक्रिया especially आपका अदा करना चाहेंगे इम्रान भाई जी आज बच्चे क्या activity कर रहे हैं और नूर मुझे तो लग रहा है आप खुद बच्चे बन गएं क्यूंके किताब आप बच्चों की पढ़िए हुश्चे में यह वो characters hero देख रहा था सारे मुझे समझ नहीं आ रही थे कि hero यह सिर्फ लड़ते क्यों रहते हैं मतलब सारे घुस्से में घुस्से के अंदर नहीं बेसिकलि हम अगर इतिहाद रमजान की बात करते हैं हम टीम महाफिस की बात करते हैं हमारे comic book के characters हैं जहाँ पर इतिहाद की हम एक मिसाल लेगे आने चाहँ पर हिंदू Christian Muslims तीनों जो हैं साथ मिलके हैं वो हमारे महाशरे में जो नुखलिफ बुराईया हैं उसके खलाफ अपने तई अपने मदद आप सामने आए हैं अगर आप ये देखें आपके शाहिस्ता आपके हाथ में भी हैं दस हीरोज हैं यसे हमारे पास एक मौलवी भी है एक हमारे पास Christian भी है एक Muslim भी है एक Hindu भी है एक Tech Savi भी है हमारे पास यहाँ पर ठीक है आपके हैं अगर किसी बंदे की ताड़ी है वो बिजस्ता फॉलो करता है इसकार्गे साहिस्ता फॉलो करता है यह का है बचों की तरफ और बचे आज क्या activity करेंगे हमें इनके सामने मनाजे रखे हैं कि इसी इसी इंड में अपने ताइं या उसको जहे उसमें मनाजे में रंग भर रहे हैं किस नजरी से इसको देखते हैं किस नजरी से इसको देखते हैं किस इनको बारे में बताया जा रहा है साथ साथ और यह कैसे इनको देख रहे हैं वह हम लेक अब कि मैं अगर आप कोई समझाब सुपूर यह देखिए यह किरेक्टर्स हैं इन में कलर इनोंने करना है और यह सारे बच्चे जो इस कलरिंग बुक में कलर करें अपनी पसंद से वो अपने हीरों में कैसे रंग भर है अचा जी जी बताईए को अपर बात करें जैसे हम इति और पहाद रमज़ान की मुस्लिमीन की जै वो इतिहाद की बात करे तो बाकी इनसानियत में बी इतिहाद होना चाहिए है तो हम उस थीम के अपर जैब और खासता अपर जो नौन मुस्लिम्स हैं या गर मुस्लिम्म्हा इन से हमारा सलूप बड़ा मेंटर करता है अभी अब वो कॉन्वेंट था लेकिन इमरान भाई इस वक्त ये पूछना चाहूंगी कि अगर हमारे बच्चों को आप ये बता सकें कि रसूल अल्लाई सल्लिल्लाहु अल्याई वाले वाले वसल्म का गेर मुस्लिमों से सुलूख कितना खुबसूरत और प्यारा हुआ करता था तो बच्चे और हम जैसे लोग भी बहुत कुछ सीच सकेंगे जी जरूर मैं अर्ज करना चाहूंगा अप में रवयों को ठीक कर सकेंगे बिसमिल्लाहरहमान रहिम्न अहम्मदून अस्वाली बहुत शुक्रिया आपने कितना अच्छा मोदू और इतना अच्छा नाम रख़ा है मैं कहीं दफ़ा ये पहले भी बात कहा चुका हूँ शुर्मिल्ला बेन कि इतिहाद जिस उम्मत में जिस कौम में आ जाता है वहां रब की रहमतें उतरना शुरू हो जाती है और जहां से इतिहाद चला जाता है वहां रब की रहमतें वापस जाना शुरू हो जाती है और मारी बेहन ने बड़ी खूबसरत बात फर्माई कि हम तीस मुक्तिव जगह पर हम राबता करके आपस में इतिहाद को पेश करना चारे है लेकिन सबसे पहले इतिहाद और इतिफाक तो गर से शुरू होता है बच्चों के साथ तो आका करीम अलेही सलाथ उसलाम की सारी जिन्दीगी मुबारका को उठा के देखा जाए तो वह इतिहाद और आपस के जोड़ के साथ जुड़ी हुई है हटा के आप अलेही सलाथ उसलाम की जो सबसे बड़ी बेटी थी हज़स जैनब रजियल्लाह उतला नहा जिस शख्स ने उनको बर्चा मारा और उसी जखम की ताब ना लाते हुए खून रिस्ता रहा और दुनिया से तश्रीफ ले गई शहीद हो गई फता मक्का के मौके पे जब वो शख्स भी सामने आता तो उसको भी गले से लगाया जा रहा और उनकी उलाद से पिर अल्ला ने नसल कौन सी पैदा फरमाई बहाओ दिन जखरिया जैसी हस्ती उनकी नसल में से पैदा हुए और अल्ला ने बड़े बड़े ओलिया को उनकी नसल में से पैदा फरमाया ऐसे ही इसलाम के खिलाफ बहुत बड़े शायर थे जिनको खतीब अरब कहा जाता था फता मक्का के से पहले बदर के मौके पे वो पकड़े गे तो अज़मर रजिया लगाने का या रसूल आल्ला ने लिए अजाज़त हो तो इनकी फसाहत और बलागत इनकी जुबान जो है ये इसलाम के खिलाफ इस्तेमाल हो रही है अजाज़त हो तो उनके दांतों को तोड़ दिया जाए तो आका अलेही सलाथ असलाम की रहमत पे कुर्बान जाये फरमाया क्या तुम ये नहीं चाहते कि इनकी ये फसाहत और बलागत इसलाम के लिए इस्तेमाल हो चुनाचे फता मक्का के मौके पे ये भी सामने आया और उनका हुकम था कि जहां नजर आ इनको कतल कर दिया जाए उसके बावजूद इनको भी गले से लगाया गया और जब आका अलेही सलाथ असलाम दुनिया से तश्रीव ले गए तो मक्का के लोग दुबारा कुफर की तरफ जा रहे थे ताइफ के लोग दुबारा कुफर की तरफ जा रहे थे इनके एक खुत्बे की बरका से लग одна ने सब को इसलाम weniger दाख फरका है तो आप अलेही सलाथ असलाम का तो सबख गैरों के साथ ही मिलता है اور یہاں تک کہ مشریکینِ مکہ کے یہ الفاظ تھے کہ ہمارا گدہ تو مسلمان ہو سکتا ہے ہم مسلمان نہیں ہوں گے اور یہاں تک کہتے تھے کہ آسمانوں سے سیڑھی نیچے اترے اور وہاں سے دائیں بائیں آقا علیہ السلام کے ساتھ دو فریشتیں اتر رہے ہوں ہاتھ میں کتاب ہو تب بھی ہم ان کی بات کو نہیں مانیں گے لیکن آپ کے اخلاق کے صدقے سے آپ کی جو محبت تھی غیروں کے ساتھ اپنوں کے ساتھ تو تھی ہی تھی गैरों के साथ जो महबत थी उस महबत के सद्गे से वो मुझबूर हुए कि हम इसलाम के बगार जिन्दा नहीं रह सकते इसी में हमारी आफियत है इसी में हमारी बलाई है अच्छा इमरान भाई आज हज़त खतीर अच्छल कुबरा कोई ऐसा मुश्किल वक्त आया तो हाजर भावी कितनी खड़ी हो गए आपके साथ उसमें दर्खास यह है कि अल्लापाक ने अल्हम्दल्ला हर मौके पे अल्ला का ऐसा फजल हुआ अल्ला का करम हुआ मैंना अपना हॉस्पिटल बनाया उसमें कुछ क्रासिस आगे अल्हम्दल्ला पूरे पाकिस्तान में दो या तीन ऐसे उस्पिटल है जिसमें खवातीन के लाज खवातीन कर रही है फीमेल के लाज फीमेल के उसको मैं चेर मैंन हूँ और भी मुखती चारोबार ये इतवार से क्रासिस आए पिया की सरजमीन है वहां पर एक खातून गरवलों से मिली और उससे वो कहने लगी कि मेरी माँ ने शादी से पहले मुझे दो बातों की नसीहत की थी मैंने उन दोनों बातों पर अमल किया उसकी बरकत से अल्ला ने मुझे वो कुछ दिया कि मैं बता नहीं सकती बीस्यू मरतबा हुदूर अकरम अमा खदीजा की जारत कराई अमा आशा की अमा फात्मा की यह वो हस्ती हैं जिनके लिए लोगे खवातीन तरस थी है अल्ला ने उनकी जारत कराई और वो कुछ दिया जिसका मैं सोच नहीं सकती थी वो दो बाते ये थी कि एक तो कभी अपने खामिन से किसी चीज़ का मतालबा न करना हमेशा खामिन को कहके भी तब ही मिलना जब ल्ला ने चाना है सारी हकूमते मिलके सारी काइनात मिलके मेरे आपके मसेले हल नहीं कर सकते जब तक अल्ला ना चाले और कहती मैं जब भी दो नफल पढ़ती जो मेरे दिल में होता अल्ला खामिन के दिल में वो ही चीज़ डालता और वो लेके आ जाते हाँ अलबता जब पूछते है किसी ज़रूरत है तो मैं तफसील बता जेती इसरार कभी नहीं किया दूसरे नंबर पे मुझे ये बात कही कि कभी भी खामिन की नाफर्मानी ना करना हता कि उनकी तरफ कमर भी ना करना जैसे कोई पीर साब को बज़र को नेक आदम उनका बड़ा अदब करते है काइनात में अल्ला ने सबसे अदब वाला मुकाम सबसे उंचा रिष्टा जो बनाया है खावातीन के लिए वो खामिन का बनाया है यहां तक काका अलेही सलाथ वसलाम ने फरमाया अगर मैं अल्ला के लावा किसी को हुकम देता कि वो सजदा करे तो मैं खामिन औरत को कहता कि वो अपने खामिन को सजदा करे और मर्द को कहता वो अपनी माँ को सजदा करे तो यह कैफियत अल्हम उसकी बरके से गर में कभी जगड़ा नहीं हुआ लडाई नहीं हुई और फिर खामिन के भी दिल में क्या जजबात होते हैं मैंने नहीं नहीं गाड़ी खरीदी और गाड़ी अल्ला की शान चौरी हो गई तो मैंने उसका चेसी नंबर वाबरा बाकी चीजे लेनी थी है तो ऐसा आचेशों साब आप कहते हैं बाकी सारे मारिटोन के हमारे दोस्ती करते होके कहली कि जी 오늘도 के इसका नंबर वारा बताएं तो मैंने नहीं जो इनका थाक था कहना नहीं जो हॉत ई lyrics वेतरीन, बहुत एक्सुरत शीजिए पूछ रहा था कि आप गहर मौझूदगी के लावा मौझूदगी में भी उनकी तारीफ इसी तरह कर लेता है मुझी दागता है इदर मामला कुछ दूसरा है एक ब्रेक लेते हैं जीजिए के साथ इतहाद से भरे इस ट्रांस्मिशन में आपको एक मरतबा फिर खुशान देद कहेंगे हमारे गेस्ट, हमारे महमान, हमारे साथ मौझूद हैं, इम्रान भाई मौझूद हैं, डॉक्टर साहिब भाई हैं, शरमीला फारुकी हैं और अभी हम इसको यही कह रहे थे, कि अल्ला करे कि यह ट्रांस्मिशन आगे आने वाले कालों में एक ट्रेंट सेटर बने, और इसी तरह के हम और चीज़ें लेके पर आगे बढ़ें, लेकिन अभी हम जा रहे हैं, अब तन्जानिया, दारुस्सलाम जा रहे हैं जी, और व क्या रंग दिखाते हैं रमजान के? क्या रहे हैं, अब दिखाते हैं, अब दिखाते हैं, अब तन्जान के? हेलो, सलाम जाएं, नाजरीन, मेरा नामर्डीन ओली है, और मैं आया वाह हूं इस वक्डार सिल्श तन्जानिया, इतिहात रमजान के लिए, अठारस वासिट में सुल्तान माजजद साब नहीं सोचा थै कि एक शहर होना चाहिए, जिसको कहेंगे हारबर अफ पीस, यानी द के साथ और पेट्रियॉटिक अंदाज से शाहिद सा मैं आपको लेकर चलूँगा कुछ हिस्टोरिक जगाओं पर मिलाओंगा कुछ इंट्रस्टिंग लोगों से और हम देखेंगे कि उनके रोजे कैसे गुजर रहे हैं आ तो इसुझ मैं आयस हूं दार इसलाम की गरी आको् मार्केट में जो यहां की बहुत-बड़ी मार्केट है यहाँ पे बिल्डिंग है शिर्डिंग है जो आपको अभी नज़रा आ रही है कुछ भी नहीं था बिल्कुल पत्रों वाली छोटे से स्टॉल थे जिसके अंदर लोग ना अपनी दुकाने लगाए में थी लेकिन जैसे ही इंडिपेंडन्स इनको मिली उसके बाद यहाँ बि मार्केट के मनाज़र देखें अब हमारे जो गायड हुआ हैं मैं बता रहे हैं एक फूड और वेचिटबल की साइट पे जहां खाने पीने की जगए हैं एक ही वक्त में यहां पे हजारों की तादात में लोग होते हैं ऐसा कभी नहीं होता कि यहां पे कम होता है रश मतलब कई कई भीच में जगएं होती हैं कि जहां आप अब हम से गुजर सकते लेकिन अब जादा तर ही होता है कि इस मार्केट बहुत फूल होती है तो अब मैं जा रहा हूं हों एक जहां मुझे यकीन है कि बहुत रश होने वाला है कर दो स्पख़ाई बादर की एक हर चीज बचट के बारे में बड़ा सीन एक बचट बजार एक हर चीज जो है स्थे मिल्ती है विए फो पीपोल वाई थिंग्स तो यह बढ़ी अच्छी बात हुई हुआ आपको लेकर चलता हूँ आप देखेंगे किस तरह के फ्रेश हंग्र जैसे मैंने पताया ना कि दार उसलाम की खासियत ही है कि हर रिलिजिन के लोग एक साथ रहते हैं तो जैसे क्रिश्टिन्स जो हैं बड़ा ख्याल करते हैं मुसलिम्स का प्राइस नीचे गिरा देना वगरा वगरा और सबसे ची बात ये कि यहां पर सफाई बहुत है मतलब हाला कि वैसे बड़ी तंग छोटी सी गली है और चीजें भी बहुत है लोग भी बहुत है लेकिन कोई गंज वगरा नहीं है कोई बदबू नहीं आ रही है वाव अमेजिंग शाहिसता इस सुब मैं बड़ी मज़दार जगा पर आएवा हूँ किंगम मोनी फेरी जो एक डेली चीज है कम्यूटर्स यहां पर रोजाना आते हैं उस तरफ जाने के लिए यह आईलेंड है जहां पर मजॉरिटी मुसलिम्स रहते हैं जातर मुसलिम्स हैं वो यहां आके ट्रैवल करते हैं बोट के जरीए यह आपको पीछे एक बोट नजर आ रही होगी इसी तरह की बोट है जिसमें पांच मिर्ट के वक्वे के अंदर यह बोट इनको इस तरफ लाती है में लैंड पर जहां मैं खड़ा हूँ हूँ तो यह बोट लेके इस त दो बच्चे उनका महीने का खच्चा जो है यहां पर्दार इसलाम में इस बाओ 50-80 डॉलर्स बिच इस बढ़े लेकिन बदे दैखंगे शाहिस्ता मैंने बात की रिलिजिस डाइवरसिटी की मैंने बात की मुक्तलिफ कल्चिर्स की कि दार इसलाम इस अर्बर आफ पीस जहां पर डिफरंट लोग डिफरंट तबकों के रिलिजिस बैक्गराउंड के एक साथ पीस्फिली रहते हैं ये वो स्ट्रीट है जो इस जगा है प्लेस वर्शिप फिर इसी आगे जाके स्ट्रीट पर वहां पर सुनी मॉस्क है वहां पर इसमाइलियों की जगा है वर्शिप करने की फिर इसी तरह और एक दो और जगाए है इस तरफ जो पीछे की तरफ है बोरियों की जगा है जहां पर वो जाकर वर्शिप करत मुझेशल पैस पर करें。 जैसे पाकस्तान में वते हैं, के वेस्टबल समोसे होते. यहां पर मीठे समोसे होते हैं, तो आज़ा एएंगे छुलेबिया भी बन रही है घुलाब जा可以 बन रही है. तो थोड़ा पाकिस्तानी फील आ रही है. कि मतला अफ़तारी जो होती है तो पर वो इसी तरह होती है दुनिया भर में आप चेक कर लें कि जलीवें हैं बड़ा फिट सीन है इस वक्त मूँ में पानी आगे लेकिना भी कुछ कर नहीं सकता मैं यही है सारा कि भाई सबसे पहले तो हमारे उन साथियों के लिए ताली बजा दीजे जो हमारी टीम्स मुक्तलिफ शेहरों में इसलामी शेहरों में निकली ही है और वो आपको इस तरह की अपडेट्स देती हैं वहां से और आपको कैसे इतहाद का एकदम से फॉर ना यू कर कि कनेक्ट हो जाते हैं आप जलेविया वही शेकल लग रहा था तन्जानिया के मजार में कुर्ता पजामा पहनते हैं पाकिस्तान की देखें आप उनके आसपास तो लोग उजरे तो अक्सर ने टोपियां पहनी हुए थी अपने पने लवास तो ये तो बड़े दिल्चस्प आम करना चाहिए तो बिल्कुल मैं आप नेवर बें तो तन्जानिया लेकिन मैं यहां देख रही हूं तो लोग बड़े मेहनती नजर आरे हैं मार्केट्स कुछ सेलारिटी हमें अजर आरी है फिर जलेबिया पिर समोसे मीठे समोसे मीठे पूरे तो कहीं ना कहीं मुक्तलिफ इसलामिक मुमालिक में एक इनक्टिविटी है लोग में हमें एक दम से यूं करके कनेक्ट हो जाता है जैसे वो आइलेंड दिखाया कि अच्छी बुलगरी थी कि वो पांच मिन्ट में यहां से वहां पहुंच जेते लेकिन वो आइलेंड उसमें ज्यातर मुस्मानों की अक कि तंजानिया में इनकी तंजानिया और केनिया दोनों की जो जो मटी है वो लाल है और उसमें से उनका एक ये भी वो है कि जी वो उसको मटी को गिली मटी लेते हैं और इसको बेक करते हैं और मतला मर्द भी लेकिन मोसली खवातीन भी वो मटी खा रहे होते हैं इतनी गुर मिलती है उसकी जिसे हमारे यहां कढाईयां और इंटीरियर के लोग करते हैं और उन्हें रिज्रत कितनी कम मिलती है तो इसी तरह बिल्कुल वहां इसी यह आल्टरनेट प्रफेशन है वहां पर सफाई कितनी है यह नहीं हम लोगे समझते हैं कि गुर्बत और गंदगी का अमीर तरीन लोगें को वही साफ सुत्रे हैं हलाकि सहाबा की सारी तरीख उठाके देखी जाए उन से बड़े काईनात में साफ सुत्रे ना आएं हैं ना आने हैं हर एत्रबार से साफ सुत्रे और आखा लिए सलातुसमें ने कभी जिन्द्गी में गंदा कपरानी पहना पर लकडियां कोई नहीं बेचेगा क्योंकि लकडियों के साथ जाहरा उसकी वो चीजें जब उतरेंगी लकडी से बूरा वगएरा तो उससे गंदगी फैलेगी बाहर रखवाया नमबर एक नमबर दो उसके लिए बक्यादा उस दोर में बड़े बड़े थैले बनवाएगे कि फिर भी बाहर से बिलाना तो थैलों में लेके आएंगे ऐसे नहीं लेके अच्छा उन सब की रोशनी में आप शाल कोट के रहाइशी हैं कराची आपको सब दुनिया भर में फिरते क्या तजवीज आप देंगे पाकिस्तान की जैसे शर्मीला है मतलब हम कोई सफाई की ड्राइव नहीं शुरू कर सकते सारे मिलके कि हम ना रेपर फैंके आप क्या फर्माएगे जी मैं ये अर्ज करूंगा कि हमारे कुछ जीज हमारे अपने बच्चे भी जब बाहर मुलक में जाते हैं तो मामला यूँ होता है कि वहां पर जब कुछ चीज नीचे फैंकी जाती है तो कहते हैं ये मुलक गंदा हो जाएगा अचा बच्चे तो मासूम होते हैं वहां तो चूँकि जुर्माना है जुर्माने के बनियार पर बड़ा का जेब में आप रखेंगे अचा वही बच्चे जब वापस आए तो यहां जब उनका वालिद बाहर फैंके लगा तो वो कहते हैं पापा ये मुलक भी गंदा हो जाएगा पापा शिर्मिनदा भी होता है कि यार वहां तो बच्चे को इस अंदाज में समझाया था अब यहां हम क्या कर रहे हैं तो कल्चर हमारा ऐसा बन चुक है हम अपनी ज़ाद से बिसमिल्ला करें और अब्तदा करें अपने बच्चों के इस बात की तरगीब लें जिस काम को हम दूसरों से करवाना चाहते हैं उसकी अब्तदा अपनी ज़ाद से करें वो गर की खिदमत और सफाई कर सकते हैं तो मुझे आपको करते हैं क्या होता है अच्छा तंजानिया की हमने मिसाल देखी मस्जिद का जो मिंबर है वो कितनी एफेक्टिवली यूज़ हो सकता है इस सिविक सेंस के लिए कि ये पैगाम दिया जाए कि सफाई निस भी मान है आप क्या करें बिल्कुल ये उनकी तरफ से हम ये दे सकते हैं कि उनके पास असबाब भी नहीं है जराय भी नहीं है इस दोर में भी तो हमें रखते हूँ क्या मसख़वाए है हमें इन लोगों को आइडियल बनाना चाहिए और देखना चाहिए कि जैसे ये लोग हमत कर रहे हैं और अपने मुल्क को अपने आप को साफ़सर रख रहे हमें भी इन चीज़ों में आगे बढ़ाना चाहिए क्य तो और पे ख्याल रखते हैं कि सपाई हो लेकिन हम घर से कच्रा निकाल के बाहर सड़क पर फिक देते हैं अगर एक डंपर भी पड़ा होगा तो हम उसके अंदर नहीं जहमत करेंगे कच्छा फिक नहीं की पस एक तो कैलसनस पिर हमारे ह human उनफूर्चरेटरी स् इसके नहीं है और हम बोड़ कर नहीं करते हम बाहर मुझंगे हम गाड़ीелिश आप शिशा फॉल के बाकी मुमालिक से यह बहुत करीब मुल्क है, यहां पर पावर्टी लेवल कितना जाद है, लेकिन खास तोर पर सफाई, जिस तरह डॉक्र साहिबा ने पॉइंट आउट किया, यह दिनों भी ने भी कहा, कि जिस सफाई यहां बहुत जात है, तो यह समझते हैं कि जिस सफाई सफाई से अपनी सिहत भी बहतर होती है, और सफाई रखनी चाहिए, निस इमान है, यह अगर हम सब समझ लें, और हम सब इसके उपर अमल प्रहा हो, तो को मुश्किल काम ने बहुत अच्छी बात की, वो कैमपेन, मेंपेन का इंतजार ना करें, वो कैमपेन अपने आप से स जोटा सबी टैंफर आपके लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आप हमारी इस ट्रांसमिशन का हिसा बनी, और मुगे यह अपको इस ट्रांसमिशन की जो सारी कोशिश है, यह पसंद आरह diffic जाए कहा जितारया हिका favor Living तो पिर वो कम्रॉजमान कले किता कि कयाए हुए सवा नहीं करना हिक आप जाए कि एक लेते और बुरह लेते और ब्रेट के बाद आपको फिर जॉइन करिंगे उलमा हमारे साफि झाल असलाम अलेकूम खातीन और रात इताद जम्जान की लाइव अफ़ताद ट्रांस्मिशन आप देख रहे हैं और उलमा हमारे साथ इंतहाई आहम सेग्मेंट और उलमा का तारुफ मैं जरूर आपसे करा दूँ आपके सब बहुत जाने पैचाने अलमा टकीब आदवी साथ महाई साथ मौजूद है मौलाना इमरान बशीर साथ तश्रीफ फर्मा है अली विकार कादी बेटे में और जिक्र है मूल मुमिनी हज़त खदीज़त अल्कुबरा सलाम अल्लाहिए सुबरो की ट्रांसमिशन में भी और आप मुख्तलिफ चैनल्स पे भी मुख्तलिफ हवालों से आज बतारे खास यौमें मिसाल है तो जिक्र हो रहा है बात को हम थोड़ा आगे बढ़ाएंगे अलमा साथ आज की खातून के लिए क्या मुश्किल है सीदा खदीजात अलकुबरा सलाम अले की ताइमात पर अमल करना क्यूं मुश्किल उसको लगता है आज कल और जो बिल्लह मिन श्वेतान रर्जीम बिसमिल्लह रह्मान रर्हीम अज़रत खदीजात ताहिरा ने वाकर जो सबक दिया है उस जमाने में वो आज की खवातीन के लिए वाकर मशल रहा है क्योंकि उस जमाने में वो ऐसी ताजरा खातून थी कि जने सिफ ताजर होने के उनवान से याद नहीं किया जाता था बलकि ताहिरा भी कहा जाता था उनके अलगाबाद में से एक लकभ हो है कि जो बार-बार रिवायतों के अंदर आया है उसका मतलब यह हुआ कि इसलाम ने तिजारत को भी पसंद किया है लेकिन इफद को मुकदम रखा है कि और जह है वो अपने पाकदमनी के साथ अपने पाकिज़गी के साथ माशरे के अंदर आए काम करे और अगर वो कारोबार भी करना चाहती है अगर वो जॉब भी करना चाहती है अगर वो माशरे के अंदर रहे कर माशरे का हिस्सा बनना चाहती है तो इस अंदास ने काम करे सब कुछ कुट कर दिया उन्होंने और बैक सीट ले लिये लेकिन उसके उसकी वज़ा ये है क्योंकि इसलाम का भी गानून है और ये बशरी तकाजा भी है कि जब मर्द से इनसान शादी कर ले जाएने मर्द से जब शादी हो जाए तो मर्द जो है वो मुदीरियत अख्तियार करता है वो अख्तियारा साहिबे अख्तियार होता है वो साहिबे फहम फरास्त होता है लहाज़ा मुदीरियत का जो सारा काम है वो आ जाता है फिर मर्द के जिमें चुनाचे पुरान करीम की भी आयत है कि तो जब माल की बाद आती है तो मर्दों को फौकित दी है खवातीन के उपर इस एतवार से चुकि उनकी अंदर मुदीरियती सलाहियत बहुत जादा होती है वो अपने अकल से जादा फैसला करने वाले होते है जजबात उनके इतने नहीं होते है कफालत बन्यादी दोर पे बिल्कुली सहते बार से तो जहां तक वो तनहाई के आलम में और अकेले उनकी जो जिन्दगी थी मजर्द जो उनका दौर था उस वक्त तक वो ताजरा खातून थी और उस वक्त मुदीरियत उनके हाथों में थी लेकिन जैसे पेगंबर इसलाम से उनका इस रिवाश हो जाता है और निकाह हो जाता है तो उसके बास सारे इख्धियारत पेगंबर हो जाते हैं निशावर ही करते हैं और इमाम फखर الدین राजी ने बड़ी खुबसूरत एक रिवायत बयान की है वो कहते हैं कि एक दिन पेगंबर रकम बड़े गंगीन हालत में आएं घर के अंदर दाखिल होए तो फॉरण है जनाब इखतिय ताहिरा ने सवाल किया कि या रसुलिल्ला आज आप गंगीन क्यों है कहा कि मक्का के अंदर कहसाली का जमाना है और लोगों के पास खाने के लिए कुछ नहीं है लेकि मुझे श्यर्माती है कि तुम्हारे माल को में इस्त्वाल करूँ और लोगों में तक्सीम करूँ तो उस वक्त जनाब खतीज ताहिरा ने कहा कि सारे गुरेश वालों को बलाएजाए और सारे कुराइश वाले आए जिनमें ये रिवायत शायद गालिबन नकल करने वाले खुद खलीफे अवल हज़रते अबुबकर हैं वो फर्माते हैं कि मैं भी अपने घरवालों के साथ पहुचा खतीजा के घर अख्दस के अंदर और मैंने देखा कि माल के अबार लगना शुरू हुए और इतने माल के अ माल के अमार लगना लागन लगना चौना ये अदिया, इतना जमाँ हो गिए कि मैं सामने वालों को ना दे सकता और सामने वालों मुझे ना देख सकता और जब सब जमा हो गए तो सब को मुखातब करके कहा कि मैं सब को गवाह बनाती हूँ और खुदा को ये गवाह बनागर कहती हूँ कि ये सारा माल अब से मेरा माल नहीं मेरे रसूल का माल जजाकला अर उसी वकिन शावाँ मौनल सब वेस्टन इंफ्लॉइंस है हमारे हैं या हम थोड़ा जिजिकते हैं शर्माते हैं या खुदाना खास्ता कभी कोई देजी 14 सो साल पहले किया बात मसला हमारे साथ क्या है की हम उनको क्यों यह फालू कर रहे हैं हाँ जी ऐग्जिकली बिसमिल्ल paused कlé नुर्बे कसम उठाके कहा जा सकता है कि अगर हमारे मर्द और हमारी खावातीन उस ग्राने को फालू करने वाले बन जाएं तो अल्ला की कसम दुनिया आख़त की सारी टेंशने हल हो जाएं जन्नत का नमूना हो उसकी वज़ा यह है कि जितने भी निजाम चर रहे हैं आप किसी पे भी जाके हाथ रखें मैं अलहमदल्ला जुग्यों वालों के पास भी जाता हूं वुज़ा के पास भी जाना होता है जर्नेलों के पास भी जाना होता है जहां पर भी मैं गया हूं बड़े बड़े अदाकारों के पास फनकारों के पास हर तबके के पास गया हूं मुझे आज तक कोई सुखी नजर नहीं आ है रोको रोते देखा है बेचेन, मैं एक वर्गेडियर साब के पास गया, माहिर नफसियात थे और जब मैं पेशनल लेकर पहुंचा अपना अजीज सामानों को मसला था थोड़ा तो वहां से जर्नल साब अपनी फैमिली के साथ वहां से निकर रहे थे दिखा कर तो मुझे लेकर कहने कि आपको मैंने मुख्ती चैनल पे देखा, कहीं वजाइफ बताते हैं, बड़ा अच्छा लगता है, बड़ी तमन्ना थी आपसे मुलाकात हो गफशप होई तो मुझे कहने कि आपसे पहले आपको पता है कौन पेशेंट आई हो तो मैंने कि जी फुलान जर्नल साब ते बार प्रोटोकॉल खड़ा था तो कहने कि जर्नल से लेकर आम फोजी तक, आईजी से लेकर आम पॉलीस वाला और अमरा से लेकर आम एक गरीब आदमी, हर तरह के लोग मेरे पास आते हैं और आके कहते हैं कि हमें सुकून की नींद नहीं आती सुख नहीं है बेस्चैनी है दवाइ लिखके दें मैं लिखके देता हूँ ये कह के तो बर्गेड़ साब की आंख़ों में खुद भी आंसू रवाओं राशित खूयूमन का नाम है आज कल पिंडी में है रोते हैं लगे इमरान भाई मुझे बताए मुझे कैसे सुकून मिलेगा वो जो मौलिज थे जो खुद माहरे नफियात उन्हों ने भी का कि वो भी सुकून के तालिए जो मैं खुद सुकून में ने बेश चैनी के आलम में अगले फ़ते जब मैं गया यकीन करें नूर भाई कि वो बार रिसेप्शन पर ये अंदर देख रहे थे कैमरे बे जब मैं रिसेप्शन पर था अपने अजीजा को लेकर तो रिसेप्शन पर आगए और आके मेरा माता चुम और कहां लगे कि ये जिन्दीगी का मेरा पहला हफता गुज़रा जो इतने सकून में गुज़रा है हमारे निसाब से हमारे स्कूल से कालीजिस से अर्बी का काईदा ये है कि जब भी कोई चीज तकरार पाती है तो दिलों में करार पाती है आप देखें बार बार पेफसी की मशूरी आप क्यों दे रहे हैं पता चलेगा ये जो थी उसूल है भीन्ति के लेकिन क्या रमदान्लमुबरिक ही का इनतार करना है किसी त्रांसमिशन का इनतार करना है टाहत रमदान का या मुखलिफ चैनल का बाकी साल में क्या काहा तालीमात अलिविगार ऐकार कार्दीस तो उस स्वाले से पूरी एक जनाब सीदा की सीरत मुबारक और हयात पर एक नजर एक तायराना नजर दोड़ा कर अगर मैं एक ही बात कहूं एक नुक्ते की बात कि जो मसला है या जो नफसे मसला है वो ये है कि आज की औरत उस तरह से सेक्रिफाइज करने पे एगरी नहीं है उस तरह से कुर्बानी देने पे एगरी नहीं है जिस तरह से उन्हों नहीं कुर्बानी देए इसार के लिए त्यार के लिए त्यार के लिए त्यार नहीं है उस एन मुम्किन है बाज वजवात शोहर की तरफ से हो कि जो घर के लिए और शोहर के लिए उस दर्जे के इसार की वो नहीं है लेकिन चुके खातून को हजरत जनाब सजीदा को नमूना लेना है तो यह नहीं हो सकता कि मौशरे में कोई बुराई हो रही हो यह मेरे साथ कोई कोई ऐसा मसला है तो यह उनके लिए अल्ला की वारगाह में हुज़त और जवाज नहीं है कि वो अपनी सीरत को दरुस्त ना करें पहली बात तुसरी बात यह है कि वो दे देखें कि जनाब सेयदा के पास क्या कुछ था वो दौर और मुतमविल तरीन खातून और क्या उनक है कि जजबात आएंगे रिटर्न होते हैं जजबात हैं हम एक वक्फे की तरह बढ़ते हैं यही तो करने की बात है खातिन अज़रात सब तालिमात हमें पता है रोशनी के मिनार हमाई पास मौजूद है क्यों हम रोशनी ले रहे हैं इसार कुर्बानी का वक्त मैंने ली वकी या आपने तहम्ल किया तो फिर आपके साथ अल्ला रभ लजद की जात है तो यह वह सारे हैं लेकिन जब इस प्रोग्राम से आपसे इजादत लोगा तो मैं आपको एक बहुत रोशन मिसाल इस जमाने की बताऊंगा जो मुझे कभी समझ नहीं आता था कि किसको उन अल्हाँ आपके साथ हैं अल्हाँ आपके साथ हैं अल्लामत हकी महदवी साब मौलाना इमरान बशीर साब अच्छे जी एक सवाल आया और बड़ा मुझे लगा के वाकी मुझे भी नहीं तो नहीं का जब हम अल्मा इकराम गुफ्तुग करते देखते हैं किसी बियान के बाद तो वो कहते हैं वो मा अलैना इल्लाल बलाग वो ये क्यों कहते हैं और इसके मानी क्या है इसका मतलब बहुत वाज़ है कि हमारी जिम्मदारी कोई नहीं है सिवाई ये के पैगाम को पहुचाना इसका मानी है कि हमारी जिम्मदारी इसके लावा कोई नहीं कि पैगाम को सिवाए कि पैगाम को पहुचाना बलाग याने पहुचाना पैगाम का पहुचाना और हत्ता खुद पैगंबर गिरामी की भी जिम्मदारी सिर्फ यही है कि वो पैगाम को पहुचाएं वरना इसके علاوہ کوئی اختیار نہ پیغمبر کو دیا گیا قرآن کریم کی آیت بھی ہے کسی کو زبردستی تو کیا نہیں جا سکتا صرف پیغام پہنچانے کا کام کوئی اضافہ جہاں تک ابلاغ ہے نا تو ابلاغ میں بعض علماء نے یہ لکھا ہے کہ میں زبان سے بیان کر دینا ابلاغ میں نہیں آتا اس کے ساتھ اتنا کر کے دکھانا بھی کاملن کما حق ہو ابلاغ تب ہوگا اس کا لفظی تجمہ تو یہ وہی ہے جو علامہ صاحب نے فرمایا لیکن ابلاغ کا پھر ہم پر نہیں ہے سوائے اس کے کہ پہنچا دینا پہنچا دینا بتا دینا اور اس طرح کر کے دکھا دینا کہ ہو سکتا ہے اچھا یہ ساتھ اس کے یہ بھی سوال تھا کہ جب ہم قرآن کرتے ہیں اور تلاوت اقلام پاک کرتے ہیں تو اختتام پہ کہتے ہیں صدق اللہ اس کے کیا معنی اور ایسا کیوں کہتے ہیں خدا بزرگ و برتر نے سچ فرمایا ہم یہ آخر میں کہتے ہیں کیونکہ پورا قرآن جو ہے وہ سچائی کی کتاب ہے جس کے بارے میں خود مولا متقیان کا بڑا خوبصورت خوالے فرماتے ہیں وَعَلَمُوا أَنَّا هَذَا الْقُرْآنَ هُوَ النَّاسِ الَّذِي لَا يَغُشُّوا وَالْحَادِي الَّذِي لَا يُغِلُّوا وَالْمُحَدِّثُوا الَّذِي لَا يَقْزِبُوا جان لوگ کہ قرآن ایسی کتاب ہے جو نصیت کرتی ہے تو کبھی دھوکہ نہیں دیتی کیونکہ بہت سارے نصیت کرنے والے ایسی ہوتے ہیں جو دھوکہ بھی دے رہے ہوتے ہیں اور جب کوئی بات کرتی ہے تو ہمیشہ سچی بات کرتی ہے کیونکہ بہت سارے لوگ ایسے ہوتے ہیں جو سچائی چھپا بھی رہے ہوتی ہیں اور بات بیان بھی کر رہے ہوتے ہیں لیکن قرآن کریم جو کتاب ہے وہ ایسی بیان کرنے والی کتاب ہے جو سچی کتاب ہے لہذا ہم آخر میں کہتے ہیں اپنے اقرار اور اعتراف کے لیے یہی بات ہے اچھا البتہ میں اما خدیجہ رضی اللہ صاحب کے بارے میں آپ نے فرمایا کہ کیونہ ہی ان کو فالو کیا جا رہا اس میں جب سے ہم نے سیرت کو چھوڑا ہے اور ان کی تاریخ کو چھوڑا ان کے واقعات کو پڑھنا چھوڑا ہے تو اس وقت سے ہماری زندگیوں سے چیزیں نکلنا شروع ہو گئے ہیں حالانکہ آقا علیہ السلام کا صراحتن حکم ہے کہ اگر تم اپنی اولادوں کی تھنڈک دیکھنا چاہتے ہو تو تین کام کر لینا تمہاری اولاد یہاں بھی تھنڈک بنے گی اور مرنے کے بعد بھی پہلی جیس فرمائی ادیبو صلاح ادیبو اولادکم سلاسہ خصال حبہ نبییکم اپنے محبوب علیہ السلام کی اتنی محبت سکھا دو اتنی محبت سکھا دو کہ ان کے علاوہ کسی کو یہ ہیرو نہ مانے اللہ حافظ اور دوسرے نمبر انہی کو فالو کرو انہی کو سب سے ان کے موجزات بتائے جائیں ان کے واقعات بتائے جائیں کہ آقا علیہ السلام کے لعاب دہن کے صدقے سے شیرِ خدا کی آنکھیں ٹھیک ہو رہی ہیں ٹھیک ساری بات دوسرے نمبر پہ وَحُبَّ أَهْلِ بَيْتِهِ آقا علیہ السلام کے گرانے کی اتنی محبت کہ اس گھر کے علاوہ کسی گھر کو فالو ہی نہ کریں سبحان اللہ وہ کب ہوگا کہ جب ان کے فضائل ان کے منعقب ان کی ساری چیزیں ان کو یاد کروائیں اور تیسے نمبر پہ وَتِلَا وَتِلْقُرْآن قرآنِ پاکی تلاوت کی محبت کے گھر سے تب نکلیں جب قرآنِ پاکی تلاوت کر لیں اہلِ بیعت کی محبت اس میں چھوٹی سی بات ارز کرنا چاہوں گا اگر اجازت ہو دو جی ایک سوال ہے آوڈینس میں سے پھر اس سے جوڑ لیتے ہیں جی کسی کا سوال مائی یہاں کہہ رہے تھے حاضرین میں سے السلام علیکم بسم اللہ الرحمن الرحمن سوال یہ ہے کہ جیسے ہم اس آل سواب کے لئے کہیں جاتے ہیں اور ہمیں گیار کے سروح nu سے پارے دی جاتا ہے تو اس میں درمیان میں سورہ توبہ ہوتی ہے سٹارٹ میں تو کیا ہم بسم اللہ الرحمن الرحمن پڑھیں یا نہیں پڑھیں اس میں تو نہیں پڑی جاتی سٹارٹ میں نہیں پڑی جاتی یہی میرا معلوم کرنا ہے چارہ ہی میں کہ جب ہم گیار کے سروح شروع ہی वहां से करें आप ये कह रही है नहीं अब जैसे हम ग्यार्वा से पारा स्टार्ट कर रहे हैं तो उसके स्टार्ट में हम बिस्मिल्ला रहमारे हम पढ़ेंगे लेकिन सुरह तौबा जाए वो दर्मियान में पहुच चुकी है उस वक्त तक तो हमें क्या करना चाहिए मैं आर्ज कर देता हूं ये ये फर्मा रही हैं कि सुरह तौबा दसमें पारे से शुरू हो जाती है जी दसमें पारे से शुरू हो जाती है इनको ग्यार्मा पारा दिया गया और वो तो तौबा चल रही है अब ग्यार्मा पारे के अब तदा में ये बिस्मिल्ला पढ़ेंग अब हम कही इसाले सवाब में मौझूद हैं अब सजदा है तो हम किस तरीए से उस वक्ति इमिजेट सजदा अदा करें। अब सजदा आपकी जाज़स से अगर मैं सिफ यह कहूँ कि यह मैं खड़ा हूं कयाम में और सीधा मैं सजदा में चला हूं बिल्कुल इसी तरीका से करना है और हता वुजू होना भी जरूरी नहीं है बावुजू होना भी फिक जाफिया के मताबिश शर्त नहीं है अगर व हम सजदा शुकर अदा करें इतनी अच्छी परफार्मर्श भरान तो जब पढ़ेंगे लाईयुम्सुह इल्ल्लमताहर होगा उसी वुजू मैदा अफजल यह है कि फौरी कर लिया जाए अगर ऐसी जगह हो के नहीं कर सकते तो गुजाई शैबाद में करें बिल्कुल ठीक यह जो इसार और कुर्बानी है मौलाणा साब यह मर्द हजरात अगर मुझे माफ कीजेगा दीनी तालिमात को एक्स्प्लॉइट करके यह कहें कि भी डंडा मेरे हाथ में है और मेरी अताद तुमारे जिम्हे है और अगर होता तो सजदा भी जाए मतलब कहने का मकसर यह कि तो एक बाहमी इhtराम की सूरत है ना एक हुगुक अफुराइश की सूरत है तो यह वाला जो हमने एक अथॉरिटी लीए चरुप अथॉरिटी जब आती है तो जिम्हे बीजदारी भी ज्यादा आती है उस्वाई हसना उस्वाई करीम और साहिब कुरान से कुरान तक मुझेंगे आप तो वहां से अगर हम उठा के देखें तो आप आप अलेही सलातों सलाम ने किसी मौके पे इतने बड़े जुम्ले नहीं फरमाए तो मैं जन्नत में सबसे बड़ा दर्जा और वो क्या है आका के कदमों में जगा मिल जए वो किसको मिलेगी वो मैं खियारुकुम खियारुकुम लिनिसाइकुम जिस इनसान के अपने गारवालों के साथ अपनी बीबीों के साथ गारवालों के साथ अच्छा मौमला होगा उतना ही वो मेरे कदमों के करीब होगा इसमें एक चोटी सी बात हम अब अस्ताद मौतरं के पास बैठ हुए थे तो उनके पास काफी सारे लोग आए अमेरिका से कुछ परफेसर हज़रात थे, कुछ स्कालर हज़रात थे आके कहले हज़र को नसीहत फरमा दे तो कहलें के अब ज्यादा बातों कावा कर नहीं सिर्थ एक बात करूँगा लेकिन यकीन करें नूर भाई वो एक बात हम इस पूरे महीने में अगर वो पल्ले बात दे ये फरमाएं, मैं समझाएंगा कि पैसे पूरे होगे मैंने समझाए कि कीएंगे फुला अमल कर लो फुलां मैं जेनमें कफे ज़े ने कि उन में से कोई भी नई फमाएंगे कि अब याब अस्ताद वो है कि जब मुजूद नहो तो उसकी कमी महस्वाद की जाए Allaha khu Modern काम्याब शोहर वो है कि गर में मुझूद ना हो तो उसकी कमी मसूस की जाए काम्याब वालिद वो है कि मुझूद ना हो तो उसकी कमी मसूस की जाए काम्याब हमसाया वो है कि मुझूद ना हो तो उसकी कमी मसूस की जाए आज हम जहां से हटते हैं शुकर का कलमा पड़ा जाता है कि मुसीबत पीशे हटी है अब आपने बाद में फरमाई ना इस सिल्सले में एक रवायत भी है मैं रसकरूं कि एक खातून आती है पेगंबर रकम की खित्बत में और तीन खवातीने पैदर पै आती है कहती है कि मेरा शौर वो है कि जो नमाज और अबादा के अंदर लगावा है और दर्वेश जिसे हम कहते हैं फ़कीर हो गिया है और वो खुश्बू इस्तिमाल नहीं करता है उसने इतर को छोड़ दिया है और दूसी खातुन आई उन्होंने कहा कि मेरा शौर वो है कि जो कहता है कि बस हमें अल्ला वाला बन जाना है और वो ही जो जो जाहर नमा होते हैं कहा कि हम गोश इस्तिमाल नहीं करेंगे तो कितने दिन होके हमने घर के अंदर गोश नहीं खाया और तीसी खातुन ने कहा कि वो हक जोजिया ददा नहीं करता है तो पेगंबर रकंगों जलाल आ गिया मिम्बर पर तश्रीफ लाने के बाद गालिमन ये जुमले हैं जो पेगंबर ने शाहर फर्माए है कि मैंने सुना है कि ऐसा ऐसा हो रहा है चुनाचे جو شخص دین کی خاطر دنیا کو چھوڑ دے یا دنیا کی خاطر دین کو چھوڑ دے ہم میں سے نہیں توازن کے ساتھ وہی وہ ذات ہے جو دنیا بھی بہترین دینے والی اور آخرت بھی بہترین دینے والی ہے تو کیوں نہ دعا کریں کہ بہترین دنیا بھی ہمیں نصیب ہو اور بہترین آخرت بھی ہمیں نصیب کہ میہ بی بی کا تعلق اسی طرح اچھے طریقے سے چل سکتا ہے کہ جب جذبات کا جواب اتنی جذبات سے دیے لیں ابھی میرے ذہن میں ایک واقعہ آ رہا ہے حضرت مولا علی تشریف فرما تھے جناب سیدہ تھی اور حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم موجود تھے حضور تشریف لائے تھے اور حضرت علی اسی وقت مزدوری کر کے تشریف لائے تھے تو حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کہ تم دونوں میں سے کون زیادہ تھکا ہوا ہے جناب سیدہ اور حضرت مولا علی تو جناب سیدہ فرماتی ہیں کہ علی تھکے ہوئے ہیں یہ کام سے آ رہے ہیں اور جناب حضرت علی فرماتی ہیں کہ نہیں فاطمہ تھکی ہوئی ہیں سارے دن کے کام سے کام کر کے انہوں نے بچے سنبھالے تو یہ وہ رویہ ہے جو مطلوب ہے یہ جو علی بکار قادی صاحب نے ابھی جو بات کی ہے یہ تشریح ہے اس لباس کی جب کوئی بے لباس ہو جاتا ہے تو برہنا ہو جاتا ہے ننگا ہو جاتا ہے تو بیوی اور شہر ایک دوسرے کا لباس ہیں عادت ہو جاتی ہے ہم اسے سنس آف ہیومر میں بھی گردانتے ہیں کہ وہ آپ کوئی نہ کچھ جوک بنا لیتے ہیں یا کچھ کر لیتے ہیں لیکن میں آپ سے اس مثال کی بات کر رہا تھا اور میں نے دو ایسی شخصیات کو دیکھا اپنی زندگی میں جو شاید آپ بھی انہیں جانتے ہیں اور وہ تھے شفاق احمد صاحب اور محترمہ بانو کدسیہ محترمہ بانو کدسیہ صاحبہ ایک مشہور نوول نگار ڈراما نگار انہوں نے گھر بیٹھ کے ہی لکھی جتنی کتابیں لکھی اگر ان کو سکرپ بھی جانا ہوتا تھا تو وہ ٹیلی ویژن کسی کے ہاتھ جاتا تو وہ خود نہیں جاتی تھی گھر ہی پہ اس سارے عرصے میں ایک بہت خاص بات میں جو آپ کو بتاؤں گا اور وہ جو ایک برکت کی بات ہے وہ یہ کہ کسی نے جب انہوں نے پوچھا بچوں کی تاربیت کے وقت کہ ہم اپنے بچوں کی تعلیم کو کیسے پاک کریں تو انہوں نے کہا بچوں کو پڑھایا کرو سو میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ اس گھر میں ففٹیز اور سکسٹیز سے لے کے جو ہیلپرز تھے ان کو انہوں نے پڑھایا وہ آگے جا کے بینک کے منیجرز بن گئے وہ سب ہو گئے آٹھویں ساتویں دسویں یہ سب ہوتے ہوئے اس نیت کے ساتھ اور یہ معمول ان کا ان کی قریباً آخری سانس تک جاری ہو ساری رہا پھر کسی نے کہا کہ رزق کیسے پاک کیا جا سکتا ہے تو انہوں نے کہا جتنا راشن لو اتنا ہی راشن کسی اور کے لیے بھی لو اور جتنی بھی وہ ہو سکتی ہے تو بچوں نے اپنی وہ سویٹس بھی اس کے اندر شامل کر دی ہوتا ہی ہے خاتین حضرات کہ آپ جب اپنی ضرورتیں اتنی زیادہ بڑھا لیتے ہیں تو پھر یہ فاصلے ہو جاتے ہیں کیونکہ آپ کا بینک بیلنس اور آپ کا لائف سٹائل اتنا تکڑا ہوتا ہے تو وہ اتنا سارا وہ آپ کسی دوسرے کو کیسے کریں گے پھر تو دل پہ ہاتھ پڑتا ہے لیکن اگر سادہ زندگی بسر کریں تو بہت سوں کا گزار اس کے اندر ہو سکتا ہے یہ فلاہ کے راستے ہیں اور ماں جی نے کہا تھا اور میں بات ان کی کوٹ ان کوٹ آپ کو کہہ دوں کہ انہوں نے کہا کہ ترقی کے راستے میں فلاہ نہیں ملتی فلاہ کے راستے میں ماری موٹی ترقی مل جاتی ہے تو اللہ کرے ہمیں بھی ماری موٹی ترقی مل جائے انشاءاللہ اتحاد رمضان کی ٹرانسویشن میں آگے آپ سے ملتے ہیں میں بہت شکر گزار ہوں علامت حقی مہدوی صاحب کا مولانا عمران بشیر صاحب کا اور علی وقار قادری صاحب کا اور آپ سب کا بھی بہت بہت شکریہ ملتے ہیں آپ سے کچھ دے مولانا عمران سب کا مولانا عمران سب کا